सो ये गाइज, अगर आप लोग भी इंस्टाग्राम पर मल्टीपल अकाउंट क्रिएट कर रखे हैं एंड उस बीच एक अकाउंट को लॉगिन करने जाते हैं तो लॉगिन करते समय क्या होता है कि आपको यहाँ पर फेसबुक से लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है, तो आप लोग यहाँ पर फेसबुक वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हो तो आपको ये वाला प्रॉब्लम देखने को मिलता होगा, can not log in in with Facebook. ये प्रॉब्लम सभी को आता है जब आप लोग फेसबुक से लॉगिन करने जाते हो। यहाँ पर लिखा होता है try login in with your password, once you log in you can enable log in in across accounts in your account center. जब आप लोग बहुत सारे अकाउंट यूज करते हो तो इसमें क्या होता है कि आपको सेटिंग करना होता है, तब आप लोग यहाँ पर अपने फेसबुक से सारे अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं कि क्या है वो सेटिंग, तो आप लोग वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक देखिए। अगर आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अगर आपको लॉगिन करना है तो आप लोग सेटिंग को ऑन कीजिए, नहीं तो आप लोग पासवर्ड को यहाँ पर फिलअप कीजिए, तब आप लोग यहाँ पर लॉगिन कर पाओगे। तो यहाँ पर अगर आपको पासवर्ड पता है तो पासवर्ड फिलअप करके लॉगिन कर सकते हो, अगर पासवर्ड नहीं पता है फेसबुक से डायरेक्ट लॉगिन करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है कि फेसबुक अपना ओपन करना है। जैसे आप लोग फेसबुक ओपन करते हो आपको क्या करना है कि सेटिंग में आ जाना है। देख सकते हो यहाँ पर मैं अपना सेटिंग ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप लोग सेटिंग में आओगे तो आपको ऊपर में ही अकाउंट सेंटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अब आपने जो यहाँ पर जो जो प्रोफाइल इससे लिंक कर रखा है, जैसे कि कौन कौन सा इंस्टाग्राम अकाउंट आपके फेसबुक अकाउंट से लिंक है, वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अब आपको यहाँ पर कनेक्टेड एक्सपीरियंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर login in with accounts का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। अब देख सकते हो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, allow all accounts to log in into each other. तो यहाँ पर अगर आप लोग ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हो तो आप लोग सारे अकाउंट में बिना यहाँ पर पासवर्ड के लॉगिन कर सकते हो डायरेक्ट फेसबुक से। बस आपको करना क्या है, यहाँ से आपको कंटिन्यू इस तरीके से कर देना है। जैसे आप लोग कंटिन्यू करोगे आपका इंस्टाग्राम यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है कि एक बार बस यहाँ पर पासवर्ड अपना फिलअप कर देना है। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आप लोग फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हो। फिर भी अगर आपको पासवर्ड जानना है कि हमारे इंस्टाग्राम का पासवर्ड क्या है तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाली वीडियो को देख लीजिएगा, आप लोग पता कर सकते हैं कि हमारे इंस्टाग्राम का पासवर्ड क्या है। अब यहाँ पर क्या करते हैं कि अपना पासवर्ड फिलअप कर देते हैं। अब यहाँ पर हमने अपना पासवर्ड फिलअप कर दिया, उसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमारा जो इंस्टाग्राम अकाउंट होगा अब वो फेसबुक से बिल्कुल लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि देख सकते हो यहाँ से not now कर देते हैं। Not now करने के बाद कंफर्म अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आपको मैं ये चीज़ दिखा देता हूँ, कंफर्म ये चीज़ हो गया है एंड ये वाला जो सेटिंग है हमारा ऑन हो चुका है। पहले यहाँ पर क्या था कि चूज करना था ये कौन कौन सा अकाउंट हम लोग लॉगिन कर सकते हैं, तो अब हमें चूज नहीं करना पड़ेगा। अब हमने सारे अकाउंट को जो भी हमारे फेसबुक से लिंक है वो सारे ऑटोमेटिक यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा बिना पासवर्ड के। अब आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ से अपना फेसबुक एंड इंस्टाग्राम यहाँ पर एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। रिफ्रेश करने के बाद अपना इंस्टाग्राम ओपन करते हैं। अब आपको मैं यहाँ पे लाइव प्रूफ करके दिखाता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर क्या करते हैं कि अपना अकाउंट ओपन फिर से कर लेता हूँ।
क्या है कि ये वाला अकाउंट को login करते हैं। अब ये डायरेक्ट login हो जाएगा, यहाँ पर can not वाला जो इंटरफेस है वो नहीं आएगा। देख सकते हो यहाँ पर मैंने आपको लाइव प्रूफ करके दिखा दिया कि कैसे आप लोग अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा।